Hello everybody my name is Arsalan you watching this videos on black spider 2.0 तो कैसे हो आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ गाइज़ आप सब एकदम मज़े में होंगे। तो यहाँ पर ना गाइज़ मेरे पास दो दो कार है। एक है मॉन्स्टर ट्रक और दूसरा है भाई रोड स्टार कार। बट ये क्या यार टिप्सन का फ़ोन आ रहा है तो चलो पहले टिप्सन से ही बात कर लेता हूँ। हेलो भाई टिप्सन, क्या हाल चाल है?
अरे छोटे rope hero तू कहाँ पे है भाई? जल्दी से मेरे पास आ, तुझे पता है rope hero vice town के अंदर evil santa claus आ चुका है।
अबे क्या बात कह रहा है टिप्सन, हमारे rope hero vice town में एविल सेंटा कहाँ से आ गया?
अबे छोटे यार, ये सब मैं तुझे बाद में बताऊँगा, तू जल्दी से जहाँ कहीं भी हो ना, सारा काम छोड़ के मेरे पास आ जा, क्योंकि उसने ना भाई म्यूटेंट को किडनैप कर लिया है और वो अपने साथ ले गया उसको।
अच्छा भाई टिप्सन, तू टेंशन मत ले यार, बस मैं अभी आता हूँ सारा काम छोड़ के। तो चलो गाइज़ यार भाई, अभी ना भाई मेरे को यहाँ पर रेस वगैरह लगानी थी, बट अभी ना भाई आप लोगों ने देखा ये टिप्सन ने क्या बोला है। भाई टिप्सन ने बोला है कि rope hero vice town में evil santa claus आ चुका है। बट यार गाइज़ एक बात तो बताओ यार, हमारे rope hero vice town में evil santa claus कहाँ से आ गया होगा? क्योंकि santa claus जो है वो तो सिर्फ़ यार क्रिसमस डे वाले दिन आता है, और यार ये कहाँ से आ गया यार पता नहीं, और हमारे rope hero vice town से इससे क्या दिक्कत है भाई। तो चलो यार गाइज वो सब तो आप लोगों को पता चल ही जाएगा आज की इस वीडियो में। तो इस वीडियो को एकदम लास्ट तक देखना क्योंकि काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। और गाइस जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, और वीडियो पर नए हो तो भाई जल्दी से लाइक भी कर दो, जिसने लाइक नहीं किया लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। चलो यार गाइस फटाफट से ना मैं पहले टिप्सन के पास जाता हूँ और उससे जाके सारी बातें पता चल जाएगी। और भाई साहब मैं जल्दी से यहाँ पर अपने ट्रक को खड़ा करता हूँ। भाई साहब बच गया क्या? ओ भाई मुझे लगा यार आज मैं टिप्सन को उड़ा ही दूँगा। और ये देखो गाइस कितना खतरनाक स्लिप लगाया यार यहाँ पे rope hero ने, भाई वहाँ से यहाँ तक आ गया था, बच गया टिप्सन बाल बाल। हाँ भाई टिप्सन क्या हाल चाल है?
अबे छोटे यार, थोड़ा हल्के चलाया कर गाड़ी यार, तू आज मुझे उड़ाई देता, बाल बाल बचाओ, बिल्कुल मुँह पे आ गया था मेरा ये मॉन्स्टर ट्रक।
अरे सॉरी यार टिप्सन भाई यार मुझसे गलती हो गई क्योंकि आपने जल्दी बुलाया था ना, इसलिए स्पीड से लेके आ रहा था तो ब्रेक नहीं लगे। और यार क्या हुआ यार, तुम बता रहे थे कि rope hero vice town के अंदर evil santa claus आ चुका है।
अबे हाँ छोटे, हमारे rope hero vice town में evil santa claus आ चुका है और उसने ना पता है भाई म्यूटेंट को किडनैप कर लिया और बोल रहा था कि अब मैं इसको हिप्नोटाइज करके ना पूरा rope hero vice town को बर्बाद कर दूँगा। म्यूटेंट के अंदर ना भाई उसने किसी चीज़ की आत्मा डाल दी। अब ना भाई म्यूटेंट कुछ दिनों में आके ना rope hero vice town के मिलिट्री बेस को भी तोड़ेगा और बहुत सारी चीज़ों को ना वो पूरा बर्बाद कर देगा यार।
अरे बस बस टिप्सन भाई सांस भी ले लो यार, ये बताओ वो मुझे कहाँ मिल सकता है इस rope hero vice town के अंदर?
छोटे उसने मुझे कुछ भी नहीं बताया, बस वो म्यूटेंट को उठा के ले जा रहा था। मुझे लग रहा वो ना कैसीनो के पीछे होगा, जा एक बार वहां जाके ट्राई कर ले।
चल ठीक है भाई टिप्सन, मैं आके मिलता हूँ तुझसे। तो चलो गाइज अभी ना भाई मेरे को जाना है कैसीनो में, क्योंकि गाइज टिप्सन ने बोला है कि वो वहाँ पर मिल सकता है। और यार evil santa claus पता नहीं यार कहाँ से आ गया हमारे rope hero vice town में। इतने दिन से क्रिसमस डे चल रहा था तब तो वो आया नहीं, और अब पता नहीं क्या करने के लिए आ गया। क्रिसमस डे भी निकल गया अब तो। और यार गाइज अगर आप लोगों ने अपने rope hero vice town में कहीं भी evil santa claus देखा है ना तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताना कि वो evil santa claus आखिर है कहाँ पर। तो चलो अभी हम लोग कैसीनो के पास आ चुके हैं, यहाँ से ना जाके देख के आता हूँ भाई। टिप्सन ने बोला है कि कैसीनो के पीछे evil santa claus मिल सकता है। चलो यार फटाफट से जाके देख लेता हूँ गाइज, आप लोग भी मुझे इतने कमेंट करके बताओ अगर कहीं पे आपको दिखे तो।
वैसे यहाँ तो कहीं मुझे दिख नहीं रहा और मुझे नहीं लगता गाइस वो यहाँ पे आया होगा, क्योंकि ये जगह तो सभी को मालूम है, evil santa claus को कोई भी यहाँ पर देख सकता है। मुझे ऐसा लगता है कि उसने कोई सीक्रेट प्लेस देखा हुआ होगा जहाँ पर वो डेली डेली छुपता है और मुझे नहीं लगता गाइज यहाँ पे कोई सीक्रेट प्लेस होगा। तो अभी ना मेरे दिमाग में एक आइडिया आ रहा है गाइज, हम लोग चलते हैं पुलिस स्टेशन और वहाँ जाके ना कंप्लेन करके आते हैं, क्योंकि गाइज यार हमारा दोस्त म्यूटेंट यार पूरे rope hero vice town में कहीं भी दिखाई नहीं दे रहा है। एक काम करता हूँ, फटाफट से पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा और वहाँ जाके ना हम लोग भाई उसकी मिसिंग होने की रिपोर्ट लिखवाएंगे और उसको बताएंगे कि evil santa claus आया था rope hero vice town में और वो हमारे दोस्त म्यूटेंट को ले गया है। एक काम करता हूँ गाइज, यहाँ पे ना देखो पुलिस की गाड़ियाँ जा रही है तो इनसे बात करता हूँ। हेलो इंस्पेक्टर साहब, कैसे हो आप? ओए रोप हीरो जल्दी से इस ट्रक को साइड लगा, मुझे पुलिस स्टेशन जाना है, मैं वैसे ही ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ। अरे यार इंस्पेक्टर साहब, मुझे ना आपसे एक बात बतानी है यार जरूरी, क्योंकि मेरा दोस्त म्यूटेंट जो है ना उसको evil santa claus rope hero vice town से उठाकर ले गया है। कुछ भी करके प्लीज मेरे दोस्त का पता लगाओ कि वो कहाँ पर है। अबे सुसरी के rope hero police station आना, वहीं पे कंप्लेन लिखी जाती है। फटाफट से इस ट्रक को मेरे सामने से हटा, नहीं तो तेरे ट्रक को उड़ा दूंगा। अरे यार इंस्पेक्टर साहब, इतने मैं पुलिस स्टेशन पे जाके कंप्लेन लिखवाऊंगा ना, इतने तो evil santa claus मेरे दोस्त की जान ले लेगा। प्लीज तुम कुछ भी करके मेरे दोस्त म्यूटेंट को बचा लो ना यार। गाइस यार ये जो व्हाइट कलर की कार है ना, इसको बहुत ज्यादा चुन उठ रही है, तो इसको पहले ही भेजता हूँ। तेरी ऐसी तैसी निकल यहाँ से पहली फुर्सत में। और ये क्या गाइज, ये पुलिस वाले ऑलरेडी मेरे पीछे पड़ चुके हैं। भाई साहब ये मेरी मदद तो करना नहीं चाहते और मेरे को पकड़ के जेल में डाल देंगे यार। फिर से मुझे यहाँ से भागना पड़ेगा यार। ये पुलिस वालों से मैं हेल्प मांग रहा था गाइस, देखा इन्होंने मेरी हेल्प नहीं की है और तो और मेरे पीछे पड़ गए यार। अब बताओ यार गाइस मैं क्या कर सकता हूँ, इन पुलिस वालों से हेल्प भी नहीं ले सकता क्या मैं?
ही ही हा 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 हा। आज मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। जैसा santa claus ने मुझे बोला है वैसा ही मैं करूंगा। पूरे मिलिट्री बेस को उड़ा दूंगा और उसके बाद पूरे rope hero vice town को भी आग लगा दूंगा। सबको मार डालूंगा। आज किसी को नहीं छोड़ूंगा। evil santa claus का ये ऑर्डर आया है कि मैं पूरे rope hero vice town को उड़ा दूंगा आज।
गाइस यार ये क्या भाई साहब, म्यूटेंट को क्या हो गया? लगता है गाइस evil santa claus ने म्यूटेंट को हिप्नोटाइज कर लिया है। देखो भाई ये बोल रहा था कि इसको जो भी ऑर्डर मिला है ना भाई ये वो ही पूरा करेगा। मतलब इसको ना एविल जो अपना santa claus है उसने ना भाई इसको कुछ ऑर्डर दिया है मिलिट्री बेस वगैरह को तोड़ने का और पूरे rope hero vice town के लोगों को मारने का। और भाई देखो ये वही सब कर रहा है। और दूसरी तरफ अपने rope hero के पीछे ना भाई बहुत सारी पुलिस पड़ चुकी है, जिस वजह से rope hero कुछ नहीं कर सकता। वो भी पुलिस से डर डर के भाग रहा है, क्योंकि अगर भाई पुलिस ने rope hero को पकड़ लिया तो बहुत ही गलत हो जाएगा। और देखो दूसरी तरफ ये जो है ना भाई यहाँ पर evil mutant बन चुका है और ये देखो पता नहीं क्या क्या कर रहा है भाई, सारे मिलिट्री वाले लोगों को मार रहा है।
किसी को नहीं छोड़ूंगा, सबको मार डालूंगा। मिलिट्री बेस वालों, ओहो, तुमने हेलीकॉप्टर भी मंगवा लिया। अभी देखो इस हेलीकॉप्टर को भी फोड़ डालूँगा। कुछ भी नहीं छोड़ूँगा इस rope hero vice town में। सबको बर्बाद कर दूँगा।
लेकिन गाइज ये कैसे उड़ाएगा इस हेलीकॉप्टर को? ओ भाई साहब, ये क्या इसने अपना दूसरा रूप ले लिया। अब ये इस हेलीकॉप्टर को उठा के भाई साहब ये क्या हो रखा है यार, पूरे rope hero vice town को बर्बाद कर देगा ऐसे तो ये। भाई यार santa claus ने क्या कर दिया rope hero vice town के अंदर।
हा हा हा, हेलीकॉप्टर से तुम लोग मुझे मारना चाहते हो। <laughs> लेकिन मैं तुम्हें उल्टा इस हेलीकॉप्टर से मार दूँगा और पूरे rope hero vice town में इस हेलीकॉप्टर से बमबारी करूँगा।
ये क्या बोल रहा है गाइस, देखा आप लोगों ने म्यूटेंट की जो आवाज़ है ना वो भी बिल्कुल चेंज हो चुकी है, बहुत ज़्यादा डरावनी लग रही है इसकी आवाज़। और भाई देखो ये ना इस हेलीकॉप्टर वाले को मारना चाह रहा है, जो लोग पुलिस वालों का हेलीकॉप्टर लेके आए ना गाइस, मतलब इस हेलीकॉप्टर के अंदर पुलिस वाले भी है, आर्मी वाले भी है।
सबको मार दूँगा, जो भी मेरे रास्ते में आएगा सबको मारूँगा।
और यार गाइस देखो rope hero के पीछे पुलिस लगी हुई है, तो इसलिए ना यार rope hero बचने के लिए ना यहाँ पर आ चुका है और यहाँ पे ना पुलिस वाले इसे नहीं पकड़ पाएंगे। तो एक दिन ना गाइस हमें यहीं पे रुकना पड़ेगा, नहीं तो भाई पुलिस वाले हमें पकड़ के ले जाएंगे और जेल में डाल देंगे, फिर हम लोग पता नहीं लगा पाएंगे कि evil santa claus आखिर है कहाँ पे। तो देखो गाइस ये ट्रिक मैंने अच्छी लगाई है ना, आज मैं पूरी रात जो है ना इस ट्रक के अंदर रहूँगा, जिससे कि गाइस पुलिस वालों को पता भी नहीं चलेगा कि rope hero कहाँ है। और भाई हम लोग यहाँ पे छुप के बैठ जाएंगे और पानी में हमें कुछ भी नहीं होएगा। फिलहाल टाइम हो चुका है आप लोगों के शाउट आउट का, तो ये रहे आज के आप लोगों के shout out. Vivek, Aditya, Mustafa, Faizan and Hamza, Viraj, Zeeshan, Chirag, Anjana, Kulged and Adarsh, Rohan. और गाइस जिसके भी शाउट आउट बाकी रह गए ना तो नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे और आप लोगों को इसके नेक्स्ट पार्ट में पता चल जाएगा कि आगे क्या होने वाला है। तो फिर मिलता हूँ न्यू वीडियो में, बाय बाय।